गुड मॉर्निंग इस्टुडेंट्स किर्ददास मुनुरा बाल भारती माधिमिक इध्याले की ओन्लाइन क्लास में आपका स्वागत है आज हम क्लास 6 हिंदी विशे के अंतरकत पार्ट 2 बच्पन पढ़ेंगे इसकी इसके लेखा के हमारे यहां पे लेखी का है वैसे इसकी पार्ट में उतारा है क्या बताती है देखिए मैं तुम्हें अपने बच्पन की ओर ले जाओंगी मैं तुमसे कुछ इतनी बड़ी मुकी तुमारी दिदी भी हो सकती हूं तुमारी नानी भी बड़ी भुवा भी बड़ी मौसी भी परिवार में मुझे सभी लोग जीजी क देहकर ही पुकारते हैं हाँ मैं इन दिनों कुछ बड़ा बड़ा यानि उम्र में सयाना मैं एहसूस करने लेगी शायद इसलिए कि पिछली शताबदी में पैदा हुई थी मेरे पहनने ओड़ने में काफी बडलावाई हैं पहले में रंग विरंगे कपड़े पहनती रही नीला जामुनी ग्रे काला चॉक्रेटी अब मन कुछ ऐसा करता है कि सफेद पहनो गहरनी हल्गे रंग मैंने पिछले दशकों में तरह तरह की पोशा के पैनी है पहले फ्रॉक फिर निकर वॉकर इसकाट रहेंगे गरारे और अब चुड़िदार और घेरदार कुरते बचपन के कुछ फ्रॉक तो मुझे अब तक याद है यहाँ पर लेखी का अपने बचपन के बारे में बता रही है कि वह बचपन में क्यक्यकारी कर बाजू पर भी गोल गफ एक हलकी गुलावी रंग का बारी चुन्टो वाला गेरदार फ्रॉक नीचे गुलावी रंग की फ्रिल यह तरह की फ्रॉक के बारे में बात चीत हो रही है यहाँ पर उन दिनों फ्रॉक के ऊपर की जेब में रुमाल और बालों में इत्राते समय के बच्पन की बता रहे हैं कि उस समय यह परंप्रा ऐसी थी कि लड़किया फ्रॉक बेहनती थी और फ्रॉक के अंतरकत जो फ्रॉक का रंग होता था उसी रंग के वहाँ रिबेन अपने बालों में लगाती थी तो उन्हें वह बहुत ही सुन्दर लगता था लेमन कलर क का बड़े प्लेटो वाला गरम फ्रॉक जिसके नीचे फर टंकी थी मतलब लहर लहरियो टाइप करता ना लहरिया वह दो ट्यूनिक भी याद हैं एक चॉकलेट रंग का और अंदर की कोटी प्याजी दूसरा ग्रे और उसके साथ सफेद कोटी मुझे अपने मुझे और स्टॉकिंग भी याद है वस्पन में हमें अपने मुझे खुद होने पड़ते थे वह नौकर यां नौकरानी को नहीं दिये जा सकते थे इसकी सत्मनाई थी हम बच्चे इत्वार की सुभे इसी में लगते थे धो लेने के बाद अपने अपने जूते पॉलिश करके चमकाते जब जूते कपड़े आप ब्रस से रगड़ते तो पॉलिश की चमक उभरने लगती लेकी का कहती है कि मुझे आज भी बोट पॉलिश करना बहुत अच्छा लगता है अलाकि अब नई नई किसम के सुझा चुके हैं कहना होगा कि ये पहले से कहीं जादा आराम दे हैं हमें जब नए जूते मिलते उसके साथ ही छालो का इलाज शुरू हो जाता था जब कभी लंबी सेर पर निकलते तो अपने पास रूई जरूर रखते जूता लगा तो रूई मूझे के अंदर हाँ हमारे बच्पन में तो बहुत फर्क हो चुका है की बच्चपन में और बड़े हो चुक है तो इसमें फर्क हमें लिए बताती है हर फरणीचर को हमें ऑलिवेल और केस्टर पीना परता है मतलब है हर शनीवार को प्रक्राम जैतून का पिना परता था यह एक मुश्किल का मतलब इसकी गंद आने लगती थी छोटे शिशी की गिलास जिन पर ठीक खुरा के लिए निशान पर रहते हैं उन्हें देखते ही मितली होने लगती थी मतली मतला उल्टी होने लगती थी मुझे आज भी लगता है कि अगर हम न पी पीते तो वह शनिवारी दवा तो कुछ ज़्यादा बिगड़ने वाला नहीं था सेहत ठीक ही रहती मतलग कि कैस्टर वेल पेने से कहते हैं कि इंसान की सेहत बहुत अच्छी रहती है इसलिए बच्पन में लेखिका हो ये सब पीना पड़ता था तुम्हें बताओंगी कि हमारे समय तुम्हारे समय में कितनी दुरी हो चुकिए यहां तक कि बच्पन की दिल्चस्पियां भी बदल गई है याद रहे उन दिनों कुछ घरों में ग्रामोफोन थे रेडियो टेलिविजन नहीं थे पहले घरों में रेडियो टेलिविजन हे जिसमें से जो भी हमें सुनना हो था था आकश्वानी या वीद भारती सुनना था तो ग्रामोफोन के जरी ही सुना जाता था हमारे बच्पन की कुलफी आइस क्रीम हो गई है कचोड़ी समोसा पेटी में बदल गया है शेहदूत और फालसे खसकस के शर्बत कोक और पेपसी में मतलगी जो हम घर में जूस निकाल गए पिते थे अब उनकी जगे हम क्या कहते हैं कोक और पेपसी पीते हैं उन दिनों कोक नहीं लेमनेंड और विम्टो मिलती थी मतलग कि उस समय जो कोक थी उनके यह नाम है शिमला और नई दिल्दी में बड़े हुए बच्चों को वेकर्स और डेवी को रिष्ट्रों रिष्ट्रा की चॉक्रेट और पेष्टी मज़ा देने वाली होती थी हम भाइबेनों की ड मॉल से ब्राउन बेल्ट लाने जाए लिखी का कहती है कि हमारा गर मॉल से जदा दूर नहीं था एक छोटी सी चड़ाई और गिर्जा मैदान पहुंच जाते वहां से एक उत्राई उतरते और मॉल पर कंफिंश्री कांटर पर तरह था की पेष्ट्री और चॉकलेट की खुश्बू मनभावनी होती थी हमें हफते में एक बार चॉकलेट खरीटने की छूट थी हफते में एक बार लेकिन आजकल के बच्चे तो हर एक-दो दिन रोज ही ज़ाद था चॉकलेट खाते हैं सबसे चॉक्रेट टॉफी का श्रॉक्रेट लेकर खड़े ख़ड़े कभी ना खाती घर लॉटकर साइड बोर्ड पर रख देती जो साइड में और रग देती और रात के खाने के बाद बिस्तर में लेटकर मजे ले लेकर खाती थे शिमला के काफल भी बहुत याद आते हैं खटे मी गजब की चीज आग पर भुने जाते और फिर छर्कियों उतार कर मुँठी ये जेस्टेनट एक तरगी मुफ्री है ये मुफ्री है जो आग में भून कर और फिर ांड़ाने का चूण हा चने जोर गरम की पूरीय जो तब थी अब बिन पुराने काग्जों से बनाई हुए इस पुडिया में नीरा हाथ का कमाल है नीचे से तिर्षी लपेटते हुए उपर से इतनी चोड़ी की चने आसानी से हतली पर पहुंचाए एक वक्त था जब फिल्म का गाना चना जोर गरम बाप बू मैं लाया मसेदार चना जोर गरम उन के गाना गाती थी कुछ बच्चे पूडिया पर तेज मसाला बुर्क वाते थे मतलब की जो चना जोर गरम था उसके उपर क्या है तेज मसाला डालते थे पूरा गिर्जा मैदान घूमने तक वह पूडिया चलती रहते और एक एक चना पापड़ी मु में डालने और कदम उ क्छा इलिफी का है यह शिबड़ा की रहने वाली थी उन्होंने अपने बच्पन में कई काम किये थे जिनके बार मेरे भी बताया है कि उन्हें अपने बच्वन में क्या-क्या करना पड़ता था हम जाने क्यों घोडों को कुछ कमतर करके समझते क्योंकि वह घोडों पर बैठते थे वापे उन पर हसते थे ननिहाल के घोडे खुब हर्ष्ट पुष्ट और खूबसूरत उनके बाद तो फिर कभी शाम को रंगब्रम की गुबारे सामने जाखु का पहाड उंचा चर्च चर्च की घंडिया वसती तो दूर दो तो उसकी आवाज घूंच जाती थी और फैल जाती थी लगता था कि इसके संगीत में प्रभू यिशू सामने आकास पर सूर्यास थो रहा है गुलाबी सुनहरी धारिया निले आसमान पर फैल रही है दूर दूर फैले पहाडों के मुखडे गहराने लगे और देखती देखते बतिया टिम्टिवाने लगी रिच पर की रोनक और माल की दुकानों की चमक की भी क्या कहने थे स्केंडल हील पॉइंट की भीड में उबरता कोलाल मतलब कि स्केंडल हील था जहां पर भूस सारे भीड उमरती थी देखने के लिए संलाइट सर्वर इस केंडल पॉइंट के ठीक सामने उन दोने एक दुकान हुआ करती थी जिनके शोरूम में शिमला काल का ट्रेन का मोडल बना हुआ था इसकी पट्रिया उस पर खड़ी छोटे छोटे डिबो वाले ट्रेन एक और लाल टिन की छत वाले स्टेशन और सामने सिंगनल देता खंबा थोड़ी थोड़ी दूर पर बनी सुरंगे पिछली सदी में तेज रफतार वाली गाड़ी वही थी कभी कभी हवाय चार्ज भी देखने को मिलते दिल्ली में जब भी उनकी आवाज आती बच्चे उनने देखने बाहर दोड़ते और दिखता ये एक भारी भरकम पक्षी उड़ा जा रहा था ऐसा लगता था उनको जैसे एरोपलेन भारी भरकम पक्षी हो पंक फैला कर ये देखो वह गायब उसकी स्पीड ही इतनी तेज लगती हाँ गाड़ी के मॉडल वाली दुकान के साथ एक और ऐसी दुकान थी जो मुझे कभी नहीं बूलती यह वह दुकान थी जहां मेरा पहला चश्मा बना था वहाँ आखो के डॉक्टर अंग्रेज थे रियल में बच्पन में ही लेखी का के चश्मा लग गया था तो उसी समय उनकी वहाँ पे एक अंग्रेज डॉक्टर थे जिनको उसने दिखाया था और फिर वहाँ पे उनका एक चश्मा बना था शुरू शुरू में चश्मा लगाना बड़ा अटपटा लगा छोटे मोट बड़े मेरे चहरे की और देखते और कहते आपको में कुछ तकलीफ है इस उम्र में एनक दूद पिया करो मैं डॉक्टर साहब का कहा दोहरा देती कुछ देर पहनोगी तो एनक उतर जाएगा तो वो डॉक्टर कहता था कि अगर आप कुछ देर पहनोगी तो ये आपको चश्मा उतर जाएगा लोग उन्हें चिडाते थे इसके लिए वैसे डॉक्टर साहिब ने पूरा आश्रस ने दिया कि लेकिन चश्मा तो अब तक नहीं उत्रा मतलब कि अब बड़ी हो चुकी है उन्हें ने पढ़ाई लिखाई सब कुछ के लिए एक लेखी का बन चुकी है तो अब तक उनका चश्मा भी नहीं उत्रा है नंबर बसका ही होता रहा मैं अपने आप इसकी जम्यदवार हूँ जब आप दिन की रौश्णी को छोड़कर रात में टेबल लेंप के सामने काम करेंगी तो इसके लवा और क्या होगा ये बात जो देखी का के साथ है कि अगर हम दिन की रोशन में काम नहीं करते हैं और रात को टेबल लेंप की रोशन में काम करेंगे तो चश्मा हमारे जरूर लगा इसलिए हमें रात को जादा काम ना करके दिन में जादा से जादा कारिय करना चाहिए जब पहली बार मैंने चश्मा लगाया ताकि सुझे दूर की, यही नहीं लड़की को मालूम सूरत बनी लंगूर की ऐसा केकर वो उन्हें चड़ाते थे मैं खीजी की मुझ पर क्यों दोहराया जा रहा है पर शेर बुरा ना लगा जब चाय पिकर चले गए तो मैं अपने कमरे में जाकर आयने के सामने खड़ी हो गई, कई बार अपने को देखा एनक उतारी, फिर पहनी, फिर उतारी, देखती रही, देखती रही सूरत बनी लंगूर की, नहीं नहीं, हाँ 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 मैंने अपने छोटे बाई का टोपव उठा कर सिर पर रखा कुछ अजीब लगा, अच्छा भी और मजा किया भी तब की बात थी, अब तो चेहरे के साथ घुर मिल गया है चश्मा जब कभी उतरा हुआ होता, तो चेहरे, चेहरा खाली-खाली लगने लगता याद आ गया, वहाँ टोप, काली फ्रेम का चश्मा लंगूर की सूरत हाँ, इन दिनों, शिमला में मैं सिर पर टोपी लगाना पसंद करती हूँ मैंने कई रंगों की जमा कर लिए, कहां दुपट्टो का ओड़ना और कहां आज सहल सहल सुभिते वाली फ्रेमा चली टोपियां तो ये लेसन हमारे कृष्णा सुपती जी के बारे में उन्होंने लिखाए उन्होंने अपने बच्पन की इस मरत्यों को इस पार्ट के जरीए हमारे तक पहुँचाने की पूरी कोशिश किये तो सभी को हमारे बच्पन की सभी इस मरत्या हमें नहीं तो कुछ-कुछ तो याद होती है हमें अपने बच्पन में हमने क्या-क्या किया उसके बारे में भी हमें काफी चीजे याद रहती है हमें अपने बच्पन की हर चीज के बारे में रहता है कि जैसे हम बच्पन में क्या पेहनते थे क्या खाते थे क्या करते थे यह सब क्या था बच्पन है यह हमारा बच्पन है बच्चों यह पार्ट आपके लिए है आप अब भी छोटे हैं तो आप इस पार्ट को पढ़ेंगे ठीक है? ओके